First of all, thank you so much for clicking my video and I'm your friend Non-Chain. वेट कपल दिखाया जाता है वहीं पर उनका फोटोग्राफर उन्हें जेजुलेंड की स्टोरी के बारे में बताता है कि यहां पर मॉंस्टर्स को रोकने के लिए गौर्ड ने अपनी 46 बच्चों के बलड को सील कर दिया था और उनकी 46 स्टेच्यों बनवाए थे और उन स्ट के लिए वहीं पर पहुंच जाते हैं जहां पर दो स्टेच्यों होते हैं तो देखते रहते हैं और फोटोग्राफर अपना केमरा सेट करता रहता है तो वहां से क्रेक्स होने लगे और वहां से एक ब्लैक स्मोग निकला जो उनके अंदर चला गया और फिर जब ब्राइट खासने लगी तो प्राइड के मौं से एक स्नेल लिकलता है लेकिन दूसरी तरह फोटोग्राफर अपना केमरा सेट करने में लगा होता है वहां पर उसे नहीं दिखा जाते हैं लेकिन जो पीछे देखता है तो उसमें देखा कि ग्रूम वहीं पर खड़ा था जो कि मॉन्स् एक पेंटिंग को देख रहे होते हैं जिसमें से बलड निकल रहा होता है तो फिर वहां प्रिस्ट है कि जल्दी से युवान के पास फॉन आता है वहीं पर हमें लड़की दिखा जाती है जिसे बांद कर रखा हुआ होता है तो पर लड़की प्रसिए आताहा है और जब की दिंच बिए उसे शांत होने के लिए कहता है ऊफिर वापस अपना काम करने लग формी पर के लги लड़े वर रचीण घ्यर बंगर आई थी लेकिन हम अपना मजन प्रॉं कहड़ा हुं का लले तक राव हुंआए ने फिर वो कहते हैं कि डीमन्स हम पर पिर से हमला करने वाले हैं और अपनी शक्तियों को बढ़ाने पर काम करने वाले हैं और हमें इन्हीं रोकना होगा और वो यूँआन को बताते हैं कि कुछ साल पहले एक सेवियर ने जनम दिया है और उसको हम प्रोटेक्ट कर रहे हैं और हमने उस पर नजर रखे हुई है और यूआन को कहते हैं कि तुम जेजुलेंड जाओ और उस सेवियर को प्रोटेक्ट करो और यही से सीन सिट होकर हमें दिहान होटल दिखाया जाता है जहां पर दिहान होटल की CEO की बेटी यानि की मिन हूच जो हमारी ड्रामा की में लीड एक्टरस है और वहीं पर बहुत सारे फोटोग्राफर्स और मीडिया होते हैं तब ही वहाँ पर एक रिपोर्टर उनसे कृशन पूसता है उनके होटल के बारे में और करेंटली उनके होटल की सिचुएशन को ज्यादा अच्छी नहीं थी मिन्वू से कहती है कि यह सारी महंगी महंगी पेंटिंग्स हम अपने होटल में लगाएंगे जिससे कि हमारे कस्टमर्स इन पेंटिंग्स का अच्छे से एक्सपेरियंस कर सके और फिर हमें मियो और उसके सेकरेटरी और ऋसके डैटकी सेकरेटरी गरे साथ इना कटरते possibilities जर्णर्स चेंग जोकि उसके डैटकी सेकरेटरी होते हैं उनसी ने कनेक्ट रोती है मियो झयो क्यारे रेता होकर एपनी वह से अपनी के पर सब्कूरा करना जो कि उसे बिल्कुल पसंद नहीं परती है और फिर उसके आंट उससे कहती है कि एक तुम्हारी ही वजह से मुझे अपने ही होटिल के बारे में आर्टिकल से पता चलता है तो फिर मिन हो अपनी आर्ट से कहती है कि एक तिहाम होटल ही हो रही है और मुझे तो इसमें इंवर्व होना ही था तो फिर उसके आर्ट कहती है कि होटल मेरा है तो मुझे चिंता करने की ज़्यरा जरूरत है तुम्हें नहीं तो फिर मिनहों से कहती है कि दिहान होटल के 40% शेयर दिहान ग्रूप के हैं और बागी के 25% मेरे डायट के हैं और आपके 17% है और मेरे हैं 18% और मैं अपने डायट के सक्सेसर हूँ तो मुझे तजिनता करने ही पड़ेगी ना तो फिर यह सुनकर उसकी आंट वहां से डुस्ते में होकर चली जाती है और मिनहों जले वाप से वापज जा रही होती है उसकी गाड़ी के चाङए ऑचानक से एक और गाड़ी और उसकी गाड़ी देखी तो फिर सेक्रेटरी बाहर निकल कर देखता है तो वह बर दो लोग होते। वह उसके परेशान और उन्नु को समाने की कोशिछ करती है लेकिन उसके शांबर किया वाइस्ट-वीडियू साध ख्निस जानcit पर यही वीडियो नेक्स टे वाइरल हो जाती है और यह सब उसके आंट नहीं करवाया था जिससे कि उसकी और उसके डैड की रेप्यूटिशन खराब हो जाए और ऐसा ही हुआ और उसके डैड उससे नाराज हो गए थे और उसने इपने डैड को समझाने की बहुत कोशिश की कि यह सब उसके आंट नेकरवाया है और इसमें तो मेरी ने कोई गरथी नहीं है। लेकिन जब वो एरपोर्ट पर पहुंसते है तो वहां पर बहुत सारी मीडिया खड़ी होती है तो वहां से भागने लगती है और बैक डॉर से बाहर निकल जाती है और जब उसने बाहर कदम रखा तो उसे एक अजीब से एनरजी फील हुई और वो एकदम से शौक हो गई थी और उसी टाइम पर हमें दूसरी तरफ दिखा जाता है एक डेडी इसको जो जंगल में होती है और उसे भी वही एनरजी फील होती है लेकिन फिर वो उसे इग्नॉर करके पार्किंग लोट में जाती है लेकिन वहां पर उसे वही ब्राइट दिखती है जो मॉंस्टर में कर लेती है लेकिन फिर भी मॉंस्टर उसका पीछा नहीं चोड़ता है और उस वैं में हाथ गुसा कर वो उसे खीचने की कोशिश करता है और मिन्हों बहुत जोर से चिला रही होती है और जब मॉंस्टर मिन्हों की एकदम करीब आ गया था वान होता है वह एकदम स्पीड स करेप से आते हैं और उसमृस्ट्र बाहर निकाल देते हैं और फिर वहां पर वान और मोंश्ट्र की जबरदस होती है यह बाद करने बेज भधा तो वहां बाद के काल में कए कि यहांकर हुआ है कि वह सही जगी नहीं ही तो तुम्हें लिदी औरम हमें बहुत साल पुराने यज्व आइलेंड का Iron क कि वहां में ने मार डाला वहां पर सबी मर चुके थे एक बच्चे को छोड़कर तो उस बच्चे को वह एक मौंग के पास ले जाते हैं और वह मौंग कुछ बच्चो को डीमन स्लेयर बनाना चाहता था तब ही वहां पर बैट जो आती है और उसे मना करती है यह सब करने के लिए क्यूंकि उसने पहले बी ऐसा करके बहुत से बच्चों की जान ले ली थी लेकिन फिर वो नहीं मानता है और उसे कहता है कि इसके अलावा हमारे पास कोई रासा नहीं है लस्टेमन को रोगने के लिए। कफ़ियों सभी बच्चों को एक गुफा में बड़ा आप चीit out au जो की ऐक मलेख सोच पर सेरवायव करता है और इसके सामने पारने यावाली हर एक जिन्दा चीज को महार डालता है एक नॉर्मल को इसे हराना बहुत मुश्किल है इसे पकड़ने के लिए बहुत से इंसानों की जाने गई हैं तब भी वहाँ पर वह मॉंक एक चोटी तलवार लेकर उस मॉंस्टर के सीने में घुसा देता है और उसका ब्लड जो एक आग की तरह होता है उसे एक बॉल में डाल देता है और जब सुबह देखते हैं वहाँ पर दो ही जिन्दा रहते हैं तो पिर मॉंक उं से कहता है कि तुम आप देमन स्लेयर बनोगे और उनमीं से ओन रखता है और दूसरे नाम गॉंटकेंग और वह उन्ने बतानाने हम ग्रदर इंसान और आदे डीमन हो, अपर वो उन दोनों को डीमन स्लेयर बनने के लिए उनकी ट्रेनिंग शुरू करवा देता है, तभी वहाँ पर जब उनकी ट्रेनिंग चल रही होती है, तभी वहाँ पर बैक्चो आती है, और उसके साथ एक लड़की आती है, जिसका नाम वांग जयूंग रूप में काम जॉइन करती है, और तभी वहाँ पर एक टीचर आती है, और वो उससे कहती है, कि मुझे बिल्कुल भी अच्छाने लगा, क्योंकि तुम यहाँ पर आई हो, और फिर वो एक दूसरे की तरफ देखनी लग जाते हैं, और फिर स्माइल करते हैं, वो एक दूस शुन कर वो बहुत ज़्धा अपसेट हो जातی है, और तब ही उसके पास इनिवेस्टिकेटर की कॉल आती है, और उसे जो पता चलता है, वो उससे शॉक कर देता है , और उससे ये पता चलता है कि उसकी आंट से उसका सेर्यटिय मिला हूँ रोत हूँ घोसा करती था और आब्से के इस लुक्त आपके कुछ रहना है एक उसे नहीं कर पर युहां पर करेदर पको तो टुमर्स पॉत किस्थ मुंसने लिएस इए तो उसे पलचे आजाता और इस लोग आप था आर्इक होता है और ऐबारं उसके लिए तो मिनो मिट्र चैंक वो इसकी यह काम कर रहा होता है और वो उनको को भी कोशिश कर रही होती है कि तभी वहाँ पर वो सेकरेटरी आ जाता है और वो से कहता है कि तुम यहाँ से नहीं जा सकती हो और फिर्जमीनो जब उसके आँखे और उसके हाथों को देखती है तो वो पूरी तरीके से डीमन में चेंज हो गया था और वो उसे अटेक करने बाला ही होता है कि वो उसे किक मारकर ज Funkल में भाग जाती है और इमन भी उसका पीछा करने लग जाता है लेकिन अच्छानक के डीमन वहाँ पर आजाता है और उसको गला पकर लेता है और उसे मारने की कोशिश करता है तभी वहां पर तुफ़ान की ही तेजिससे वान आता है तो उस दीमन के हाथ को कट कर देता है और वो डीमन हाथ कटने के बाद भी नहीं मानता है और लगातार मीहो पर अटाइक कर रहा होता है और जब उस पर अटाइक कर रहा होता है तभी वहाँ पर बीच में वान आ जाता है और उसने अपने चारों तरफ नच्रेल सील्ड बना दे थी और वहां बहुत इची सरीके से उस डीमन से पाइट कर रहा होता है और लास्ट में जब वान उसे हरा देता है तो वह एक स्टॉन में कर्वर्ट हो जाता है और उसे वान अपने पास रख लेगा है और फिर मिन हो यह सब देखकर बहुत जदा घबरा जाती है और फिर सेंग सेफ्ट हो जाता है और हमें वांग जियोंग को दिखा जाता है जो वांग और किम टैंग से मिलने आई भी होती है और फिर वो उन से कहती है की सभी बाहर गए है तो हम यहां से भाग सकते हैं ऑर वो आपर कोई नी डूम सकेगा और नहीं कोई बांख कर रखेगा जब वो वान की बेडियां कोल रही होती है उस पर वाद के अंदर का देमन हावी हो जाता है और वांग जोंग के हाथ पर काट लेता है लेकिन वांग जोंग उस पर गुस्ता करने की बज़ाया उसे पैयार से कहती है कि मैं तुम्हेर समझ सकती हूँ और फिर वो कहती है कि मैं तुमाना हमेशाओ दूँगी और उन दौनों के लेकर भाग जाती है और टैंपल में ये पता चलता है कि वो तिनों भाग गए है तो मौंग कहता है कि उन दोनों में लेस्टीमन का बलड है और अगर वो उन पर हावी हो गया तो बहुत ज़दा तबाही मच जाएगी अगर उन दोनों में उस पर काबूर नहीं किया तो और फिलकु सम्मीवाद वाँन आगिंटचक को अपनी पीड़ लेकर आते हैं वोठी वोट के काटने से वह बेहौश हो गए थी और उनको सजा के तोर पर बहुत ज़दा कोड़े मारे जाते हैं और वह बेहौश हो जाते है और और उन्हें वहीं पर बंद कर दे जाता है तब ही वहाँ पर वांग चूंग आती है और उसे कहती है कि यह सारी मेरी गलती है लेकिन मैं बादा करती हूँ कि मैं तुम्हें यहां से बाहर जरूर निकालूँगी और जब तक मैं अपनी ट्रेनिंग पूरी करकर यहां पर नहीं आती तुम्हें जिन्दा रहना होगा और फिर सीन प्रेजन टाइम में सिफ्ट होता है जहांबर यूवान मिस्टर चैंग से 10 साल बाद मिलने आया हुआ होता है और जब मिस्टर चैंग ने यूवान की कोरेंट सुनी तो बहुत उसके फैनी हो गए तो यूवान उन्हें बताता है कि जब फ्री होता है तो उसे के-पॉप और के-ड्रामा देखना बहुत पसंद है इसलिए वो इतना अच्छा है इसमें और दूसरी तरफ मिस्टर चैंग उसकी अच्यूमेंस से बहुत ज़दा इंप्रस थे क्योंकि वो इतनी चोटी उमर में ही सुपर नच्छल पावर्स पर इतनी अच्छी पकड़ बना ली थी और युवान में मिस्टर चैंग को बहुत ज़दा अप्रिशेट करता है क्योंकि उन्होंने अपनी पूरी लाइफ सक्रिफाइस कर दी थी सेवियर को बचाने के लिए अपने तो बविशानी सुनी ही होगी कि अच्छाएपर बुराएय पिर से हावी होने वाली है और डिमंस से दर्दी पर आने वाले हैं और मिस्टर चैंग उससे कहते हैं कि तुम्हारा क्या उन्हां है तो फिर यहां मिस्टर चैंग से कहते है कि मुझे ये तो पता ही है कि मीहो ही वो सेवियर है जिसे मुझे प्रोटेक्ट करना है लेकिन उससे पहले मुझे उसे अवेकन करना होगा जिसे ही उससे सब कुछ यादा जाए लेकिन उसके एंगल कहते हैं कि ये काम बहुत ज़्यदा डिफिकल्ट है ये कि मुझे पूरा वरोसा है कि तुम ये कर लोगे और मैं तुम्हें मीहो से अपना डिलेटिव कहकर मिलवाऊंगा जिससे उसे शक ना हो और तभी वहाँ पर मिस्टर चैंग वहाँ पर पुलिस लेकर आ जाते हैं लेकिन वहाँ से वान गायब हो जाता है और फिर पुलिस मीहो से पूछती है तो वो सब कुछ बता देती है और सुपरनेचर पावर और डीमन के बारे में वो सब कुछ बता देती है लेकिन पुलिस को उस पर यकीन नहीं होता है तो वो पुलिस वाला ऐसा सोचता है कि ये अभी भी शौक में है और फिर वो घबराती हुई मिस्टर चैंक को कहती है कि आप डैट को कॉल कर दीजे और उनसे कह दीजे कि मैं वसी और वापस आ रही हूँ लेकिन मिस्टर चैंक से कहते हैं कि उसकी तब यह थुड़ी खराब है और वो थुड़ी स्ट्रेस्ट है लेकिन वो ठीक हो जाएगी लेकिन वो वहाँ से कैब लेकर चली जाती है और एरपॉर्ट पर जब वो पहुंसती है और जब वो उसके आँखों की तरफ देखती है तो वो डर कर वहाँ से भागने लगती है और डीमन भी उसका पीछा करता है और फिर वो भागते हो एक कार में बैठ जाती है लेकिन वो डीमन महाँ पर भी आ जाता है लेकिन वह जैसे तैसे करके इस demon को धख्खा मार कर उस गाड़ी को ड्राइव करके वहाँ से चली जाती है लेकिन वह demon उसकी कार के ओपर ही होता है जिससे Mayhoあー का unos पर ब्रेक लगा कर उसे आगे ीरा देती है और वह कार उस पर surड़ा देती है जिससे उसकी गाड़ी तकराकर पलट जाती है और मियो उसकी गाड़ी से निकलकर वहां से भाग जाती है और एक जगर जाकर छुप जाती है लेकिन वह जहां पर छुपी हुई होती है उससे अचानक से आवाज हो जाती है जिससे उस डीमन को पता चल जाता है कि वह महां पर है जिवा और वहां पर फैसे कूंप रहा देथा है और वान वहां से कहता है कि तुमझे अभी पुरी शक्ति है और ये इंसान को मार कर उनका शरीर लेकर उन्हीं के बीच रहते हैं तो फिर हो कहती है कि ये सब मेरे पीछे ही क्यों पड़े हैं तो फिर राओं कहता है कि ये तुमारे किस्मत है और जब तक अपना मकसद पूरा नहीं कर लेते वह तुम्हारे पीछे के लिए ना एक्साइट होने की जरुष मथे मिलोगे को ढिते हैं तूम्हारे सारी डर में बद्द जायेगी और में मीहों को दिखा जाता है जो और वान को याद कर रही होती है तुमियाल संद्र 001 नाते हैं तो मीहों को क्याती है कि आपने सुने के लेकिन नीन ही नहीं हारे होती है कि अचानक से ऑबाज आती है और हुझ से शुनकर शोब चवाठी है लेकिन फिर दीरे बार निकल कर देखती है पे वहां फो हम पर भान बहुत सिर्फियस उसके पीड और रूम केpesन ऐधा है की लेस。 हें तो जाकिता है कि हाँ था लेकिन अब नहीं है और वाँ इतनी सारे हैं कि गिन हैं भी नहीं सकती हो तो जाहिती हैं ऐसलाइब से तो बीद Having I'll push लगता है तुम हो कहती है कि मुझõ बॉटर लग रहा है लिए रुख़ा तो यहीं पर रुख जाओ और तु मेरे बोड़ी गार बन जाओ और फिर वह जाकर बैट जाती है और बाते करते करते उसे नहीं गजाती है तो फिर वहान उसके बैट के पास देखता है वहाँ पर Sleeping Prince होती है और फिर Next Morning जब वर सुबहां उठती है तो उस contract paper को देख कर वह बहुत खुश्च होती है क्यो क्योंकि वहां नेस पर साइन कर दिये थी लेकिन वहांकर कोई अमाउंट नहीं था और दूसरी तरफ बैक जो जो अपनी पोती जोई को बता रही कि लिबोना के बारे में कि पुराने जमाने में जब औरतों के साथ बहुत जल्म हुआ करता था तो पूरे वीच्वल के साथ ल अभी लिबोना की स्पिरिटकी clicking होगी तो फिर उसके दादी कहती है कि तुम्हें क्या लगता है तो फिर वह कहती है कि मुझे तो लगतए कि बावी तक होते होंगे और फिर मिहो मिस्टर टैंग से वांग को मिलवाती है और उससे के चाहिए हैं जोई बठी बादिक्स गै उसके पास जाती है तो से बोड़ी पर बहुत जदा मार्ने पीटने की निशान थे तो वो उसकी पूछती है यह सब किसमने किया झीला बाहर निकलने के लिए और स्कूल जाने के लिए मना करता है और वो उसके प्राइविट फोटो के जरीयों से ब्लैट मेल कर रहा होता है तो फिर जोई उसे कहती है कि क्या तुम्हारे पास उसके खिलाब को एक सबूत है लाइक मेसेज और फोटो तभी उसके पास उसके नहीं कर सकती उसे पुलिस के पास जाना चाहिए और दूसरी तरफ हमें सुर्यां को दिखा जाता है जो ब्लैक मेलिंग से बहुत अतंगा चुकी ती उसमें सुसाइट करने की कोशिश की लेकिन वह नहीं कर पाती है और सारे रिच्वल प्रफॉर्म करने लग जाती है और हंपर अचानक से अजीब सा मूसम हो जाता है और्टेझ हवाएं चलने लग जाती है और वहां का खंजर भी वाइब्रेट होने लग जाता है औरत में जब भाज ब्रक और नहीं ज़ो नहीं यवान होता है और शिय चेंग मीह से मिलाते और उसमें कहते हैं तो जो आते हो कि यह आपर नहीं रहोगे तो मैं बहने चाला जाऊंगा तो फिम्मीहो गती है operations हम मेरे पीछर नहीं होगती है मैं जहां पर जाती हूं वही पर आ जाते हैं मैं उसे बलाए और गिरने वाली धाती है उसे पपडल लेता है ुदिन वहां उसे मिलता है वोन्स्रें सभान siya क्या मैं मन्सर कि और तो मैं खटर्णाऊ दिखना क्या है और लिए मतना घंजर कहा रखा है कोट के अंदर रखा है चाहीं तुम्त काफी कीूट हो लेकिन पिरवान 어떻게 है कि अभी तो मेरा खंजर मेरे कोट के अंदर है लेकिन तुम्हारी गर्दन पे भी हो सकता है और तुम इनसान हर चीज को जाने में बहुत ज़्यदा एक्साइटेड हो जाते हो और जब नहीं जान पाते हो तुम प्रेशान हो जाते हो और मुझे जानने के हमुषिछ तो तुम युआं कहते हैं कि मैं तो यहां पर बोरी हो जाओंगा तो मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ And through रास्ते में वान को किसी कि होनी का एहसास होता है तो फिर वहां गाड़ी भात तपी और फिर वहां बिना कुछ बटाए जंगल में चला जाता है और वहाँ पर मीहो परिशान होने लग जाती है तो फिर यूआन कहता है कि कोई बात नहीं मैं तुम्हारा बोडी गार्ड बन जाता हूँ और जब वो जा रहे होते हैं तो उनकी गार्डी से जोई टकरा जाती है और वहीं पर गिर जाती है और उन दोने से कहती है कि मैंने ही उसे लिबोना की पूजा के बारे में बता रहे था और उसी के बाद से वो गायफ हो गई है और फिर मीहो और युवान उसकी हल्प करने के लिए रेडी हो जाते हैं और उसके साथ सूरियंग के घर कर जाते हैं और फिर जोई को वहाँ से वापस भीज़ देते हैं और फिर उसकी मौव से मिलते हैं और हम दूसरी तरफ वान को देखते हैं जो उसी पेड़ के पास पहुँच चुका था लेगिन वहाँ पर एक गड़ा हो चुका था और वहीं पर वान का खंजट भी वाइबरेट होने लग जाता है और यह तब ही होता है जब उसके पास कोई स्पिरिट हो और दूसरी तरफ जब मीहो और युवान सूरियंग से मिलने आते हैं तो वह जोड़ जोड़ से चीख नहीं लग जाती है और ऐसा देखकर युवान एक केंडल जलाता है और उसको बान देता है और वहाँ पर वह एक्सेजिसम परफॉर्म करने लगता है लेकिन सूरियंग बहुज़दा अजीब बहेव करने लग जाती है और वो मीहो से कहती है कि मैने तुमें पकड़ लिया और उसका ऐसे कहते ही वो दोनों जंगल में पहुच जाते हैं और दुसी तरफ वान भी जंगल में ही होता है और वहाँ पर वो जिसके स्पिरिट महसूस कर रहा था वो और किसी की नहीं गिंतेंग की थी और यह वही है जिसको वान के साथ लस्ट इमन बनाया गया था और जिसमें सर्वाइब किया था और गिंतेंग ने अपने चार तरफ एक इन्विजिबल शील बना ली थी जिससे कि वान उसे नहीं देख पा रहा था दूसरी तरफ हमें वही मॉंस्टर ट्री दिखाया जाता है जिसने सूर्यांग को अपने अंदर समा लिया था और वो मीहो को मारने के कोशिश करता है लेकिन युवान उसे बचा लेता है और उसे चुपा देता है लेकिन वो ट्री मॉंस्टर उस पर भारी पढ़ जाता है और वो अचानक से मीहो को मारने वाला ही होता है तो वहीं पर वान का खंजर आ जाता है और फिर से वो मीहो को बचा लेता है लेकिन फिर मीहो सूर्यांग को बचाने के लिए वान को कहती है तो वसके सी काईर कहती है उसे पित प्रूम के हैं और फिर उसे कायर है ऑर उसे ज्यादा सुनाती है वोों二 हो दूसर से बचाहन $ प्राशा हुआ होता है वह सब्सक्राइक होता है लेकिन वो दोनों तो अपने जगड़े में लगए हुए थे पीछे लेता है और उसके अंदर से कि बहुत ही खतरनाक इनर्जी बाहर निकलती है और इक बड़ा सा ब्लास्ट होता है जिसमें वह मौंस्ट्र मारा जाता है और वहीं पर भी होश हो जाती है और जब उसे होश आता है तो फिर वह उड़ते ही सूरियंग के बारे में पूछत उससे कहता है कि तुम्हारे साथ जो भी हो रहा है और जो आगे होगा वह हमारे लिए अच्छा ही होगा यह सारी बाते सुनकर मीहो को कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता है जो एक लेडी की पैंटिंग देख रहे होते हैं तब ही वहां पर मीहो आती है और उनसे सूरियंग के बॉर्फिन के बारे में पता लगाने के लिए कहती है और उसे करते है कि तुम भी कैसा लग रहा है मीहो से मिलकर इसे तुम पहले भी मार चुके हो तो फिर वहां कहता है कि मेरे हाथ तो लोगों को मरकर कैसा फील होता है यह मैं तुम्हें भी मैसूस करा सकता हूं तो फिर मिस्टर चैंग दिखा जाते हैं जिसने सूरियांग के बॉर्फिन की डिटेल्स निकल वाली थी और उनसे यह पता सलता है कि सूरियांग ही नहीं बलकि उसमें बहुत से लड़कियों को ब्लैक मेल किया है इसके जरीए जब मीहो सूरियांग से मिलने जाती है तो वहां पर उस तो मुझे नहीं रोख सकती और असे सूरियांग के साथ हुए अन्याय का गोहार लगाता है फिर हमें सूरियांग के बॉर्फिन को दिखा जाता है जो उन फोटो को वायल करने वाला होता ही है कि तब ही वहां पर उसके उपर कुछ पद्या गिरती है और बहीं पर लिवोना है मीहों से बैंच जो मिलने आई हुए होती है और वह से यह कहती है कि मैं सूरियांग की ग्रैंड मदर हूं हुँ और इसे घैंक्य बोलती है उसकी जानवर चाने के लिए और थोड़ी देर बाद जब बाहर जा रही होती है तो वहीं पर वान आजाता है और वह दूनों बा नहीं आया था और फिर वान को ये बात भी जल्दी समझ में आ जाती है और फिर हमें नाइट का टाइम दिखा जाता है जहां पर मीहों को पाता चलता है कि सुरियंग के बॉर्फरिंड की डेथ हो चुकी है तो भागते हो एवान से मिलने जाती है लेकिन उसे युवान मिल जा तो फिर मीहों उसे एक पौन देती है और उसे कहती है कि हमेशा गायफ हो जाते हो तो तुम इसके जर्ये मुझसे भात कर सकते हो और फिर वो जब वापस आती है तो उसे युवान उसके लिए फ्राइड चिकन छोड़ कर जाता है तो फिर उसे खाने लगती है और वो सोचत करकर उसे लगता करता करकर उसे उक्साने की कोशिश कर रहा था क्योंकिसे पहले से उसे शेवान को नुक्सान को नुपसान सकती गर ऑँक्र कर बहुतु करने लगाता थे है यूञान उसके मातेपर वो क्रोस साय लगाता है तो hyoains फूरी तरइके के बदल जाता है और यूञान को मार्ने लग जाता है तभी वहां भूंते हैं दूंते घूंते ईन्ठमी भी और यह देगकर बहुत सब़ाया हो जाती है और वहीं आपने खंजर मिहो के अंदर गुषा दिता है कि ऐसा लगता है लेकिन वह खंजर उसमे अपने हाथ पर ही गुषा लिया था और उसका blood मीहो के face पर लग जाता है और फिर one demon से एक्दम normal हो जाता है और फिर ये देकर मीहो तो बेहोश ही हो जाती है तो फिर यूआन उसे वापस ले आता है और फिर यूआन मिस्टर चैंग से कहता है कि मैं उसे check करना जाता था कि one more time से savior को protect कर रहा है और आज जो कुछ भी हुआ है उसे देखकर तो तुम्हें भी यकीन हो गया होगा कि savior को one ही protect कर सकता है तो फिर यूआन कहता है हाँ आप सही कह रहे हैं लेकिन ये glass demon है और हम ये भूल नहीं सकते और मुझे लगता है कि अब मुझे सेवियर को protect करना चाहिए और मैं करूंगा तो उसे तरह हमें one को दिखाया जाता है जो ग्रेव यार में बैठा होता है और वो मीहो के बारे में सोचता रहता है और उसके हाथ बहुत ज़्यदा वाइबरेट कर रहे होते हैं तो एकदम सही हो गया और उसकी आँखे भी नॉर्मल हो गई वहीं दूसरी तरफ हमें किंतेंग को दिखा जाता है जो दो लुबैंक के स्टेच्चु को अपना ब्लड देकर बहुत सारे ब्लैक स्पिरिट को आजाद कर देता है जिने बाढ निकलते होई वान भी देख लेता है और यहां से से शिफ्ट हो जाता है और हमें एक जंगल में दिखा जाते है कुछ लोग जिनमें से एक लेड़ी को दिखा जाता है जो एक डीमन को इसे इंसान के ओर्गन खाते होई देख लेती है और जैसे वह वहां से डरके भागने लगती है तो फिर वो टीमन उसे भी देख लेता है और वो उसे भी पकड़ लेता है और फिर हमें युवान को दिखा जाता है जो मीहों से मिलने आया हुआ होता है लेकिन वो उसके रॉम में नहीं होती है क्योंकि वो GPS के जरी वान को ढूँनने के लिए चली जाती है और फिर वो ढूनते ढूनते ग्रेप यार्ड में पहुंचाती है और उसे वहां पर वान मिल जाता है तो फिर वान उसे कहता है कि तुम यहां से चली जाओ लेकिन पिर वो कहती है कि जब तक तक नहीं कर देती, मैं यह जाँगी तो फिर वान कहता है कि कल क्या हुआ था, क्या तुम भूल गई अचार यह reagär भी भाहन से लोग्जाँ कर तक दो बाग्娘 केढ़ कर एंग्यो leakis तो फिर मीहो गुसे में कहती है कि ठीक है मैं यह से चली जाती हूं लेकिन तुम मुझे अब से प्रटेक्ट मत करना और वो गुसे में वहां से चली जाती है और जब वो वापस आती है तो मिस्टर चैंग उसे बात कर रही होते हैं तब ही वहाँ पर युवान आता है और उससे कहता है कि आप से तुम जहां कहीं भी जाओगी तो मुझे सात्व लेकर जाओगी क्योंकि अपसे मैं तुम्हारा बोडीगार्ड हूँ फिर युवान और वो स्कूल जाते हैं और उसके स्कूल में युवान को देखकर सारे लड़किया अट्रेक्ट हो रही थी और वो उसे ही देखे जा रही थी लेकिन वहाँ पर मीहो सूरियां को देखती है जहाँ पर कुछ लड़कियां उसे बुली कर रही होती है और फिर वो उससे जाकर कहती है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा तुम चिंदका मत खोरो तुमें बस कुछ को टाइम देना होगा तो फिर सूरियांग कहती है कि आप कोन है मैं आपको नहीं जानती और फिर वहाँपर जोई आ जाती है और वो सब कुछ उसे बता देती है और उससे कहती है कि यह भाई टीचर है जिसमें तुम्हारे जान बचाई थी तो फिर सुर्यांग उसे थैंक की बोलती है और फिर वहाँ से चले जाते है तो फिर वहाँ पर सुचिन भी आ जाती है और वो मीहो को बताती है कि नेक्स वीक उसके शादी होने वाली है वो भी उसके boyfriend के साथ और फिर हमें night का scene दिखाया जाता है जहाँ पर सभी dinner कर रहे होते हैं और तभी वहाँ पर यूवान के पास एक call आती है जिसमें उसके भाई के बारे मुझे बता जाता है और वो ये सुनकर बहुत ज़्यदा sad हो जाता है तो फिर मेहों मिस्टर चैंक से पूछी है कि उसका कोई भाई भी है तो फिर मिस्टर चैंक उसे बताते हैं कि उसका एक बड़ा भाई है जिससे वो बच्पन में ही अलग हो गया था तब से ही वो अपने भाई को ढूणने में लगा है और वहीं दूसरे तरफ हमें युवान के भाई जैंग को दिखा जाता है जो बहुत ही गरीवी में अपना गुजारा कर रहा होता है और वहीं पर जैंग सफाई कर रहा होता है तभी वहीं से दो लोग दाने मारते हुए जाते हैं तभी वहाँ पर उन में से एक आदमी पर वह फो उसका लेवर भी निकालकर यहीं कहता है लिए नहीं है तब वहां पर दूसरा आदमी भी आ जाता है और वहुह उससे भी मार देता है तब वहां पर गिम्तेंग आता है और उनके बोडी इसको देखकर उसे अपने चाको से चिर्वार कर देता है दुसरी तरफ दिखा मेहो युवान को सुजन के वेडिंग पार्टी में लेकर जाती है जिससे कि उसका मूद तो ठीक हो जाए और मीहो अपनी फ्रेंड को ऐसे वेडिंगे ध्यां होटल का सबसे महंगा और सबसे अच्छा स्वीट रूम बुक करवा देती है और यह सुनकर तो उसके फ्रेंड बह बात कर रही होती है कि उसमें से कहती है कि उस पर बारा बार खंजर से वार हुआ है वह लोकेशन पर जाकर उस बोड़ी को देखते ही पैचान जाता है यह गिम तैंग ने किया है कौफिय हमें मीहो और यूवान को दिखा जाता है जहां पर यूवान और उसका भाई रहा कर और यूवान जब उसके घर पर जाता है तो उसे पुरानी बाते याद आने लग जाती है जहां पर एक कृष्टिन फैमिली ने उसके भाई को ड़क कर लेती है और फिर मीहो से उसके भाई का एड्रेस भी देती है तब यह पर एक क्रीचर भी दिखाया जाता है जिसके जरी कर गारी होता है तो जा रहा होता है वह गयों तो नहीं होता है लेकिन प्रेज़ देखता है और आपकी कि टलाता था है En 005 decepals और और वहां पर मीहो भी आ जाती है लेकिन फिर वान भाही पर गेम तैंक को भी देखता है जो आपर च्छत पर बैठा होता है उसके हाथ में सुचिन का हस्पनेट था जिसे उसमें माल डाला था और वह से नीचे गिरा देता है और यह सब देकर मीहों बहुत ज़्यादा जाती ह वह रोने लग जाती है और दूसरी तरफ हमें युवान को दिखा जाता है जहां पर उसे एक शिप यार्ड में उसका भाई भी मिल जाता है और वह दूसरे को देखते ही पैचान लेते हैं लेकिन हैरानी की बात यहां पर यह होती है कि जो उसमें जैकित पहना हुआ था वह युवान का लिवर भी निकाल कर उस बच्चे को लगा देते हैं और उसे एक सुनसान जगह पर फैंक देते हैं जहां पर भई पादर आते हैं और उसे अपने साथ ले जाते हैं और दूसरी तरह हमें बान को दिखा जाता है जिसका फंदर बहुत जबादा वाइबरेट कर कि यह ना जो आ चुगा था और वह मारने वाला ही होता है लेकिन रुक जाता है तो फिर देंग कहता है मैं तुम्हीं यहाद है हमें जबर्दस्ति लष्टी मं बनाया गया था भी हमारे यूज करने के लिए तो मैं यह पूछना चालता हूं कि तुम अब जों मैंश मारने पर वहां से कब्शा जाती है और युवां के सौपे ही वहां प्लैश वैक में दिखाया जाता है तो अगर तुम अपने सारे दर्द से चुटकार अपालोगी और वो फॉक्स टीमन में कनवर्ट हो जाता है और जैसे ही वो उसे मारने की कोशिश करता है तो वान की प्रोटेक्टर शील्ड उसे अंदर नहीं जाने देती है वहीं पर फिर वान आ जाता है और उनकी बहुत जबर्दस फाइट होती है तो आपर अचानक से गिम तैंग आजाता है और वो जैंग को ले जाता है और फिर गिम तैंग वान का गला पकड़कर उसे कहता है तो तुम बहुत जबर्दा वीक हो गए हो उस लड़की को प्रटेक्ट करते करते और तुम चाहे कुछ भी कर लो मैं उसे मार कर ही रहूंगा औ तुम मेरे साथ हो जाना और फिर हमें वान को दिखा जाता है जिसे ब्लड की वामिंटिंग हो रही थी और वो उसी ग्रेवियार्ड में पहुंच जाता है जहां पर वह एक हिरन को देखता है और फिर मेहों अपने फ्रेंड से मिलने जाती है कि उसके हज़्दन की डैथ हो तो वह बहुत जादा रो रही थी तो उसे देखकर बहुत जादा दुखी हो जाती है और उसके बाद वान के पास चली जाती है और वह कहती है कि मैं बहुत जादा दुखी हूं और मुझे मेरे सवालों का जवाब चाहिए और मेरे सवालों को जाब सिर्फ तुम ही दे सकते कशारे जो अधूरे काम थे वो तुम्हें पूरे करने होंगे और तुम्हारे काम पूरे होने पहुन désight कर रहा हुँ और मुझे इसका हम रहे है तो वह कुछ को जगा लूँगी और मैं इस साहरे काम के पास पास जाती है और उसके पास जा कर वह इकाख की पहार करती थी और वी दिमन को भाहर निकाल को ब ceux निकलों को टूटी ले चीजों को भी जोर सकती थी तो फिर फिर उस से कहती है कि कि मैं खुद को कैसे जगा सकती हूं तो फिर उससे कहती है कि तुम्हारे सीने पर यह जो मार्क है इसमें से एक अलग एनर्जी रिलीज होती है जो तुमने लिपोना के टाइम पर महसूस की होगी और तुम्हारे जागनी पर ही वह बैरियर ठीक होगा और तुम उन दीमन्स को कि दनिया में आने से रोक सकती हो लेकिन अगर जागने से पहले ही तो मर गई तो वांग्चूंग भी तुम्हारे अंदर ही मर जाएगी और एक तुम हो जो हमसा को बचा सकती हो तो तुम्हें खुद को भी अवेकन करना पड़ेगा और इसमें तुम्हारी कोई भी मदद नहीं कर सकता है और फिर हमें युवान को दिखा जाता है जो अपने भाई की गदर पर तलवा रखा हुआ होता है और वह से पूरता है कि क्या तुम वही दीमन फॉक्स करने लग जाता है और उस पर क्रॉस टच करता है तो पूरी तरीकी से डीमन फॉक्स में बदल जाता है और जैंक बहुत ज़्यादा पेम फिल कर रहा था तो वह उसे कहता है कि तुम मुझे मार डालो लेकिन दूसरे तरफ युवान में बहुत ज़्यादा दुखी हो जाता रॉक्त करता हुट हो आपकी सान के रहे तो फिरवान कहता है कि अगर ऐसा है तो मैं इसे माघ डालूगा अगर ठीक हो तो तो अगर ऐसा होता तो मेरे पार आते ही नहीं Sicैन to는 कोई मदफ में हों के पास चाता है और उसे कहता है कि आपने पूरियां को बिलिवोना की सिर्फ से बचाया था आप मेरे भाई को भी ठीक कर दो और फिर उसकी हेल्प करने के लिए रेडी हो जाती है तो फिर युवान उसे उसे वासनेट में लेकर आता है जहां पर उसमें अपने भाई को रखा था और फिर जोपो उसका हाथ पकरती है पूरी तरह डीमन में चेंज जाता है और उसे मारने की कोशिश करता है लेकिन लेच में ही वहां पर युवान आ जाता है और वो उसी पर अटेक कर देता है और वो में मारने की वापस कोशिश करता है और तभी वहां पर अचानक से वान भी आ जाता है उस फोक्स डीमन से फ वेसरी तरफ हमें गिंतंग को दिखाया जाता है जहां पर उसके बहुत सारे पॉलोवर्स दिखाया जाता है और वहां पर उन्हीं लगों में बैञ्ट जो की वह ग्रेंडोटर भी होती है जिसका नाम जोई होता है और वो गिंटेंग से कहती है कि आप इतने समय से कहां थे अंकल और फिर यहीं पर इस सीजन का एंड हो जाता है और यहीं पर सीजन 1 का एंड हो जाता है I hope कि आप और यह एक्स्प्राइशन अच्छी लगी हो For more explanation please subscribe my channel